नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बवासीर की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। अक्सर गलत खान पान के कारण आजकल बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लग जाती हैं। वहीं piles या फिर बवासीर भी इन्हीं में से एक होती है फ्रेंड्स। बवासीर जो होती है वो दो तरह की होती है, एक तो होती है खूनी बवासीर और दूसरी होती है मस्से वाली बवासीर। ये जो बीमारी है वो एक बार ठीक होने के बाद दोबारा फिर से हो जाती है। बवासीर होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि कब्ज़ का रहना, एक ही स्थिति में बैठे रहना, ज़्यादा देर तक खड़े रहना, मोटापा, फाइबर की कमी आदि। इसके लक्षणों में मल त्याग के दौरान ब्लीडिंग होना, गूदे से एक बलगम जैसा स्त्राव निकलना, गूदे के पास एक दर्दनाक सूजन या फिर गांठ महसूस होना, गूदे क्षेत्र में खुजली होना, ये सभी सिम्टम्स होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको मस्से वाली बवासीर और खूनी बवासीर इन दोनों समस्याओं से राहत पाने के लिए प्रभावशाली घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बात करूंगी मस्से वाली बवासीर की समस्या के लिए। इसके लिए एक काली मिर्च तथा बीज सहित मुनक्का दोनों एक साथ सुबह और शाम दो बार नित्य खाते रहने से मस्से जो होते हैं ना दोस्तों, वो बहुत ही जल्दी सूख जाते हैं। तो आप इसका प्रयोग ज़रूर करके देखिए अगर आपको मस्से वाली बवासीर है तो। वहीं दोस्तों, ब्लीडिंग piles होने पर 10 काली मिर्च और 60 ग्राम अनार के पत्ते दोनों को पीसकर एक गिलास पानी में घोलकर नित्य एक बार इसका सेवन कीजिए। इससे बवासीर से रक्त गिरना आपका बहुत ही जल्दी बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।